हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम international liquidity को कवर करेंगे। और जैसा कि मैं आपको बता दूं, ये हमारे international finance का काफ़ी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और यूनिट थ्री का ही टॉपिक मैं कवर करवा रही हूँ आज, जो कि है introduction टू international liquidity. तो आज सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देंगे, साथ में इसका मीनिंग भी पढ़ेंगे और इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी स्टडी करेंगे। तो चैनल पर न्यू है या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आपके लिए ही हम वीडियोस लाते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, सबसे पहले हमें गिवन है यहाँ पर इंट्रोडक्शन, उसके बाद मीनिंग ऑफ international liquidity का और साथ में इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं। बाकी का जो टॉपिक है वो हम नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा वीडियो लंबी हो जाएगी, that's why मैंने इसको सेपरेट अलग जो है पार्ट में मैं इसको बनाऊंगी। तो आज की इस वीडियो में हम स्टार्टिंग के थ्री पॉइंट्स को कवर करेंगे, जो कि है इंट्रोडक्शन, ऑब्जेक्टिव्स और मीनिंग। तो आ जाते हैं सबसे पहले अपने topic introduction of introduction to international liquidity पर। तो अब international liquidity के बारे में हमें यहाँ पे क्या इंफॉर्मेशन गिवन है। सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि लिक्विडिटी क्या होता है। लिक्विडिटी अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा कि भाई कि कितनी जो है आप जल्दी, कितनी फास्टली जो है आप किसी भी चीज़ को कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, है ना। क्या क्या ऐसी जो है आपके पास you know securities पड़ी हैं या क्या ऐसे आपके पास मेटल्स पड़े हैं जिनको आप जो है कन्वर्ट करा सकते हो कैश में इजीली। तो बेसिकली हम बात कर रहे हैं international liquidity की, यानी कि एक कंट्री की बात नहीं हो रही, यहाँ पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है कि कुछ ऐसा होना चाहिए, कुछ ऐसे रिजर्व्स, कुछ ऐसी होल्डिंग्स होनी चाहिए जिनको आप जो है कैश में इजीली कन्वर्ट करा सको कहीं पे भी पूरे वर्ल्ड में। तो बात करते हैं international liquidity is generally used as synonym for international reserves. तो international liquidity को बेसिकली इंटरनेशनल रिजर्व्स का ही नाम जो है दिया गया है कि भाई जो एक कंट्री के पास कितना इंटरनेशनल रिजर्व मौजूद है जिसको वो कैश में इजीली कन्वर्ट कर सकती है वो कंट्री, वो देश। तो अब वो रिजर्व क्या हो सकते हैं? Such reserve include a country's official gold stock holding, कि एक देश के पास कितना सोना है, कितना सोना सोने का स्टॉक है, गोल्ड का स्टॉक है।
साथ में इट्स कन्वर्टिबल फॉरेन करेंसीज, मतलब कितने कन्वर्टिबल फॉरेन करेंसीज हैं उनके पास, मतलब फॉरेन करेंसीज कितनी मौजूद है, कितना उनका जो है रिजर्व मौजूद है। साथ में स्पेशल ड्राइंग राइट्स, एसडीआर का भी एक अलग टॉपिक है हमारी यूनिट में, जिसको हम आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। तो अभी के लिए आप इसको एक रिजर्व के तौर पे समझ सकते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, ठीक है। उसके बाद and its net reserve position in the IMF, यानी कि एक कंट्री की इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में क्या पोजीशन है ये भी मैटर करती है। तो अब it implies international availability, it implies international availability, किसकी इंटरनेशनल अवेलेबिलिटी? लिक्विडिटी की। तो and the possibility of obtaining credit, कि international liquidity से ये पता चलता है कि एक कंट्री जो है वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस से उसकी उधार लेने की जो पॉसिबिलिटी को जो है वो जाहिर करता है कि एक कंट्री को जो बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है लाइक वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, तो एक कंट्री को क्रेडिट यानी कि उधार जो है वो मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। international liquidity जो है इसको बताती है। तो operating in international financial markets, कि भाई जो भी इंटरनेशनल फाइनेंशियल मार्केट में जो इंस्टीट्यूशंस हैं फाइनेंशियल, क्या उनसे क्रेडिट लेने की पॉसिबिलिटी है, इसको भी वो बताती है। उसके बाद अगर हम ब्रॉडर सेंस में अगर हम बात करें तो international liquidity में क्या-क्या इंक्लूड होता है। Private as well as official holding of international liquidity assets, की international liquidity में प्राइवेट या फिर जो ऑफिशियल होल्डिंग्स हैं किसकी, international liquidity एसेट। तो अब international liquidity एसेट क्या होता है कि भाई वो एसेट जो जिनको आप you know world में आप कहीं पे भी चले जाओ उनको आप कैश में कन्वर्ट करा सकते हो, वो होता है international liquidity एसेट्स। तो भाई एक you know international liquidity में प्राइवेट वाली होल्डिंग्स भी आती है कि भाई प्राइवेटली जो लोगों के पास होल्डिंग्स हैं वो भी इंक्लूड होती है, साथ में गवर्नमेंट के पास जो ऑफिशियल होल्डिंग्स है वो भी इंक्लूड होती हैं। बात हो रही है यहाँ पे international liquidity एसेट्स की, कि वो एसेट्स जिनको आप इजीली कहीं पे भी पूरे वर्ल्ड में जो है इजीली कैश के बदले कन्वर्ट करा सको, वो international liquidity एसेट्स होते हैं। But the continued use of the pound sterling, pound sterling क्या है? पाउंड स्टर्लिंग जो है वो यूके की करेंसी है और यूएस डॉलर जो कि अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की करेंसी है। तो अब इनका जो है कॉन्टिन्यूड यानी कि लगातार यूज हुआ है पाउंड स्टर्लिंग और यूएस डॉलर का। आ, कैसे यूज हुआ है? As the key reserve currency, मतलब इनको जो है एक तरीके से की रिजर्व करेंसी के तौर पे यूज किया गया है। बट क्योंकि ये जो है अनसेटिस्फैक्ट्री प्रूव्ड हुई है, यानी कि कुछ देशों में इनका भी you know इनके बदले भी, भी आपको कैश नहीं मिलेगा। अनसेटिस्फैक्ट्री यहाँ पे क्यों बोला गया है? क्योंकि यूएस डॉलर और पाउंड स्टर्लिंग को सबसे स्ट्रॉन्ग करेंसी माना जाता है पूरे वर्ल्ड में, लेकिन इन्होंने बोला है कि ये करेंसीज भी अनसेटिस्फैक्ट्री प्रूव्ड हो चुकी हैं। कहने का ये मतलब है कि कुछ देश ऐसे हैं जो इन करेंसीज को एक्सेप्ट नहीं करते, भले ही ये कितनी स्ट्रॉन्ग करेंसी हो। तो ये अनसेटिस्फैक्ट्री प्रूव्ड हुई हैं बिकॉज ऑफ द, क्यों हुई हैं? Because of the deficit in the balance of payment of the US, क्योंकि यूएस का खुद का बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो उस उसमें क्या है, लॉस है, डेफिशिएट है। इसीलिए काहे मतलब इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि यूएस की करेंसी भी क्या है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। कहने का ये मतलब है क्यों? क्योंकि उनका बीओपी भी डेफिशिएट शो करता है। तो there was a serious problem of international liquidity. अगर हम एक ब्रॉडर सेंस में बात करें ना, तो इनके कहने का ये मतलब है कि यूएस को अगर इन्होंने एकदम you know strong currency बोला है, बट इनका खुद का ही यूएस का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो डेफिशिएट शो कर रहा है, इट मीन्स कि ये खुद ही लॉस में चल रहे हैं, राइट। तो अब ये खुद कहाँ से जो है पैसे का इंतजाम करेंगे, यानी कि यूएस की सरकार कहाँ से पैसे का इंतजाम करेगी? तो इसीलिए इन दोनों की कंट्री की जो करेंसीज हैं इनको भी अनसेटिस्फैक्ट्री प्रूव कर दिया गया है। अब हम आगे पढ़ते हैं कि there was a serious problem. Obviously फिर तो international liquidity में एक प्रॉब्लम तो होगी सीरियस। क्यों? क्योंकि पहले क्या होता था, जब ब्रेटन वुड्स सिस्टम या गोल्ड स्टैंडर्ड मैकेनिज्म था, या ब्रेटन वुड्स में क्या होता था, यूएस डॉलर के साथ लिंक कर दिया गया था गोल्ड को, ये हमने पढ़ा हुआ है। बट अब क्योंकि यूएस ने ही जो है यूएस डॉलर भी अनसेटिस्फैक्ट्री प्रूव्ड हो चुका है, तो अब प्रॉब्लम आती है किसकी, international liquidity की। तो अब क्या प्रॉब्लम है, the inadequate growth of monetary reserve, कि भाई जो मॉनिटरी रिजर्व है उनका ग्रोथ जो है वो सफिशिएंट नहीं है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, द एक नीड अराइज होगी, मतलब एक ज़रूरत महसूस होगी किसकी, नए रिजर्व एसेट की ज़रूरत महसूस होगी। तो अब the introduction of S D R यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स का इंट्रोडक्शन हुआ, यानी कि ये आया एक न्यू इंटरनेशनल रिजर्व एसेट के तौर पर। किसके द्वारा लाया गया ये? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा लाया गया एसडीआर यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स। तो ये एक तरीके का वेलकम स्टेप था, मतलब राइट डायरेक्शन में एक वेलकम स्टेप था जिसको सबने सराहा कि हाँ भाई ये बढ़िया जो है स्टेप है, आईएमएफ के द्वारा बढ़िया डिसीजन लिया गया है। तो अब the scheme for creating special drawing right was outlined at annual meeting of the IMF in October 1967 at the Rio de Janeiro, Brazil. तो अब ये जो स्पेशल ड्राइंग राइट की स्कीम आई, ये एनुअल मीटिंग आईएमएफ की एनुअल मीटिंग में हुआ। कब हुई ये मीटिंग? अक्टूबर 1967 को हुई। कहाँ पर हुई? रियो डी जेनेरो में हुई, ब्राजील में है ये सिटी, यहाँ पर हुई। तो ब्राजील की रियो डी जेनेरो में जो है ये हुई स्कीम क्रिएट हुई, एनुअल मीटिंग आईएमएफ की एनुअल मीटिंग हेल्ड हुई थी, वहां पे ये एसडीआर जो है लॉन्च हुआ था, एक तरीके से हम बोल सकते हैं। तो अब the detail proposal of the scheme were approved by board of governor in April 1968। तो अब जो भी आईएमएफ के बोर्ड ऑफ गवर्नर थे उन्होंने जो है इस स्कीम को अप्रूव कब किया? 1968 में किया। और स्पेशल ड्राइंग राइट कब आया? Account came into being on August 6 1969 में आया। यानी कि जब इसको बात छिड़ी कि हाँ भाई ये स्कीम आनी चाहिए तो वो 1967 में आई। 1968 में इसके बोर्ड ऑफ गवर्नर, आईएमएफ के बोर्ड ऑफ गवर्नर ने इसको अप्रूव्ड किया। उसके बाद ये एग्जिस्टेंस में कब आई? 6 अगस्त 1969 में आई। इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। स्पेशल ड्राइंग राइट्स का एक अलग टॉपिक है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और अभी सिर्फ हमने international liquidity में पढ़ा कि भाई international liquidity में न्यू एसेट की, न्यू रिजर्व एसेट की ज़रूरत महसूस हुई, जिसकी वजह से ये स्पेशल ड्राइंग राइट्स आए। तो अब हम बात करेंगे कि इसका क्या ऑब्जेक्टिव है, इसका क्या ऑब्जेक्टिव है। तो सबसे पहला जो इसका ऑब्जेक्टिव है, explain the importance of international liquidity और describe the uses of SDR. अच्छा, यहाँ पर ना एक्चुअली इस पीडीएफ में जो ये हम टॉपिक पढ़ रहे हैं ना, इसके ऑब्जेक्टिव्स बताए गए हैं, तो international liquidity के ऑब्जेक्टिव नहीं है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब हम आगे पढ़ते हैं।
मीनिंग ऑफ international liquidity, तो अब हम बात करेंगे मीनिंग की, international liquidity के मीनिंग की बात करेंगे। तो international liquidity is defined as the aggregate stock. जैसा कि अभी हमने पढ़ा था ना कि international liquidity किसका सिनोनियम है, इंटरनेशनल रिजर्व्स का सिनोनियम है, यानी कि इसका मीनिंग क्या है, इंटरनेशनल रिजर्व्स। तो अब वो इंटरनेशनल रिजर्व्स तो बोला गया है ना कि international liquidity क्या है, स्टॉक का एग्रीगेट है, यानी कि टोटल है स्टॉक का, जो कि ऐसी स्टॉक जो इंटरनली एक्सेप्टेबल एसेट्स होंगी और वो सेंट्रल बैंक के द्वारा हेल्ड की जाएंगी ताकि वो कंट्री के बैलेंस ऑफ पेमेंट को डेफिशिएट, जो भी डेफिशिएट बैलेंस है उसको सेटल कर सके। तो अब इन अदर वर्ड में अगर हम बात करें तो international liquidity प्रोवाइड करती है एक मेजरमेंट, एक मेजर कंट्रीज एबिलिटी कि कंट्री में कितनी एबिलिटी है, कंट्री में कितनी क्षमता है to finance its deficit in balance of payment without resorting to adjustment measure. तो international liquidity वो मेजर्स प्रोवाइड कराती है जिसमें एक कंट्री की एबिलिटी जो है वो मेजर होती है कि वो अगर उनके बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिशिएट आ जाए तो वो कहाँ कहाँ से पैसा जो है, अ, मतलब पैसे को, पैसे का इंतजाम कर पाएगी अपने इस बैलेंस ऑफ पेमेंट के डेफिशिएट को सेटल करने के लिए। तो अब shortage of liquidity hampers the expansion of global trade, क्योंकि you know liquidity की शॉर्टेज हुई जिस वजह से ग्लोबल ट्रेड का एक्सपेंशन हुआ। अब इसका क्या मतलब हुआ कि भाई अगर हम एक ही देश में लगे रहेंगे और देश में लगातार बैलेंस ऑफ पेमेंट डेफिशिएट में जाता रहेगा तो सरकार के पास पैसा ही नहीं होगा, राइट। तो अब पैसा कहाँ से लाए सरकार, तो इसीलिए तो ये एक्सपेंशन हुआ ग्लोबल ट्रेड का। बाहर से, बाहर की कंट्री से सरकार क्रेडिट लेती है, उधार लेती है, है ना। तो अब लिक्विडिटी की शॉर्टेज की वजह से ही ग्लोबल ट्रेड का एक्सपेंशन हुआ और its surplus leads to global inflationary pressure. तो बहुत ज़्यादा जब हो जाता है ग्लोबल ट्रेड तो उस वजह से ग्लोबल इन्फ्लेशनरी प्रेशर भी पड़ते हैं, जिसकी वजह से किसी कंट्री की करेंसी एप्रिशिएट और डेप्रिशिएट होती है। अब हम बात करेंगे in international liquidity there is difference between owned and borrowed reserve. तो international liquidity में ना ओन्ड का मतलब खुद के रिजर्व, बोरोड मतलब उधार के रिजर्व, उनमें डिफरेंस तो होगा ना, एक आपकी खुद की चीज है और एक आपने उधार ले रखी है, तो ऑब्वियसली डिफरेंस तो होगा ना उन, अ, रिजर्व्स में। And between conditional and unconditional reserves, मतलब कुछ रिजर्व्स होते हैं जिसमें कंडीशंस होती हैं कुछ, और जो कुछ ऐसे रिजर्व्स होते हैं जो अनकंडीशनल होते हैं। तो अब foreign exchange surplus after meeting all current and capital account obligation of the country with the rest of the world are own reserve. तो ओन रिजर्व कौन से होते हैं? जब फॉरेन एक्सचेंज का सरप्लस एक कंट्री के पास बच जाता है। देखिए, जब व्यापार होता है, ग्लोबल ट्रेड होता है, तो फॉरेन एक्सचेंज तो होता है ना, फॉरेन करेंसीज का एक्सचेंज होता है। तो जब एक कंट्री के पास फॉरेन एक्सचेंज का सरप्लस बच जाता है, यानी कि एक्स्ट्रा एक कंट्री के पास सरप्लस बचता है फॉरेन करेंसी का, after meeting all current and capital account, जब एक कंट्री जो है करंट एंड कैपिटल अकाउंट के जितने भी you know payments होती हैं उसको पूरा कर लेती है, उसके बाद भी कुछ रिजर्व बच जाता है with the rest of the world के साथ, तो वो हमारे रिजर्व्स क्या कहलाते हैं? ओन रिजर्व, वो हमारे खुद के रिजर्व कहलाते हैं। It means कि वो क्या है, एक तरीके से इनकम है। क्यों? क्योंकि पेमेंट तो कर दी, अब बचा हुआ क्या है? ओन रिजर्व, हमारे खुद के रिजर्व। तो सिमिलरली अगर हम बात करें, the official gold stock of a country constitute its own reserve. तो ऐसे ही जो ऑफिशियल गोल्ड स्टॉक होता है एक कंट्री का, उसको भी ओन रिजर्व ही मानेंगे, खुद का रिजर्व, कि हाँ भाई हमारे पास इतना गोल्ड स्टॉक पड़ा है। उसके बाद capital import in the form of borrowings, capital imports in the form of borrowings from abroad, कि you know capital import की जा रही है, कहने का ये मतलब है ना कि बाहर से पैसा उधार लिया जा रहा है, in the form of borrowings, कहाँ से लिया जा रहा है? अब्रोड से, दूसरी कंट्री से। And direct investment by the foreign country, भाई फॉरेन कंट्री जो है हमारे देश में, हमारी कंट्री में जो है डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट भी करती है, तो वो वाले जो रिजर्व होते हैं ना वो बोरोड रिजर्व कहलाते हैं। ओके, क्योंकि इन्वेस्टमेंट क्या है, इन्वेस्टमेंट उनके लिए तो एसेट है ना, फॉरेन कंट्री के जिन लोगों ने आपके देश में इन्वेस्टमेंट करी, इन्वेस्टमेंट तो उनके लिए तो असेट हुई ना, हमारे लिए वो रिजर्व क्या है, बोरोड है, एक तरीके से उधार है। क्यों? क्योंकि हमारी वो लाइबिलिटी हो गई, हमें तो चुकाने हैं ना वापस। और साथ में अगर आप बोरोइंग करते हो तो वो भी बोरोड, तो बोरोड इन द सेंस की उधार, राइट। उसके बाद both owned and borrowed reserve are the source of international liquidity. ये दोनों ही रिजर्व, चाहे खुद के हों एक कंट्री के, चाहे एक कंट्री ने उधार लिए हों, वो दोनों ही international liquidity के सोर्स हैं। तो अब अनकंडीशनल international liquidity से आप क्या समझते हैं? अभी हमने एक वर्ड पढ़े थे ना, कंडीशनल एंड अनकंडीशनल, तो इनसे आप क्या समझते हैं? तो unconditional international liquidity consist of a country's official gold stock, कि अनकंडीशनल क्या होगा, एक तरीके से ओन रिजर्व वाला अनकंडीशनल होगा, राइट। अभी हमने ओन रिजर्व यानी कि खुद का जो रिजर्व होगा वो अनकंडीशनल होगा ना, उसमें कैसी कंडीशन। तो अनकंडीशनल international liquidity में क्या होता है, एक कंट्री के खुद का ऑफिशियल गोल्ड स्टॉक और holding of its foreign currency और एसडीआर और उसकी नेट पोजीशन आईएमएफ में।
और साथ में प्राइवेट होल्डिंग भी इंटरनेशनल एसेट्स की। ये सारे क्या हैं? अनकंडीशनल international liquidity में आएंगे। तो in all such cases liquidity asset are, are available to the country. ये सारी जितनी भी एसेट है वो हमारी कंट्री के लिए अवेलेबल है, अनकंडीशनल है ये, विदाउट एनी कंडीशन और रिस्ट्रिक्शन ऑन देयर यूज। क्यों? क्योंकि इनके यूज में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई मनाही नहीं है, तो इसीलिए अनकंडीशनल international liquidity एसेट्स हुए। लेकिन अगर हम बात करें बोरोड रिजर्व की, तो वो कंडीशनल होंगे ना, वो कंडीशनल होंगे। क्यों? The lender country may impose condition, जो आपको पैसा उधार दे रहा है वो कंडीशन रख सकता है, मे इम्पोज कंडीशंस, और वो रिस्ट्रिक्शंस भी लगा सकता है कि आप इस पैसे को कहाँ यूज करेंगे। वो पूछेगा ना, अगर आप किसी वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से पैसा उधार लेता है अगर एक देश, तो उनको बताना पड़ता है कि आप इन पैसों का इस्तेमाल कहाँ करेंगे। जनरली जो पैसा मिलता है वो दो मेन रीजन के लिए उधार लेती है कंट्री। पहला, बैलेंस ऑफ पेमेंट को डेफिशिएट को सेटल करने के लिए, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में लगाने के लिए, है ना, बेसिकली। तो अब लेंडर कंट्री जो है कंडीशन इंपोज कर सकती है, तो वो हमारे एक तरीके से क्या कहलाएंगे, कंडीशनल international liquidity एसेट्स कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि उनके रिस्ट्रिक्शन, उनके यूज पे रिस्ट्रिक्शन है, उन बताना पड़ेगा, कंडीशन दे सक, रख सकती है लेंडर, अ, कंट्री जो दे रही है पैसा। और साथ में many international financial institution provide funds, काफ़ी सारे इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी हैं लाइक वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, और तो ये भी फंड्स प्रोवाइड करते हैं कंडीशनल बेसिस पर, मतलब वो कंडीशन रखते हैं, वो कहेंगे कि हाँ ये पैसा हम इस स्पेसिफिक, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए दे रहे हैं, और साथ में रीपेमेंट के प्रोविज़न भी वो रखते हैं कि आप रीपेमेंट कितने टाइम में करेंगे, कैसे करेंगे, कितना इंटरेस्ट आप हमें पे करेंगे, तो ये सारे प्रोविजंस उसमें लिखे होते हैं। तो all these are cases of conditional liquidity. तो ये सारे केस किसके हैं? कंडीशनल लिक्विडिटी के हैं। तो this is done to avoid the misuse of liquidity by the borrowing country. ऐसा क्यों किया गया है? ताकि कोई कंट्री पैसा उधार ले ले और फिर वो गलत कामों में यूज करे, तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए ये कंडीशंस रखी जाती हैं। आई होप आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर है। आने वाली वीडियो में हम इंपॉर्टेंस और जितने भी इसके और टॉपिक है international liquidity के वो हम कवर कर लेंगे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.